Hello friend, digital solution में आपका स्वागत है। अगर फ्रेंड आप अपने या अपने परिवार के किसी पर्सन के लिए नए तरीके से आधार इनरोलमेंट करवाना चाहते हो, या फिर अगर आपका आधार कार्ड है या आपके परिवार के किसी पर्सन का आधार कार्ड है, उसमें अगर आप डेमोग्राफी या बायोमेट्रिक अपडेट करवाना चाहते हो, तो फ्रेंड अगर आपके आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक है तब आप डेमोग्राफी अपडेट तो ऑनलाइन के माध्यम से कर सकते हो। लेकिन अगर आपके आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक है फिर भी आप अपने आधार कार्ड में बायोमेट्रिक अपडेट या और नए तरीके का इनरोलमेंट आप नहीं करवा सकते हो। इसके लिए आपको नज़दीकी किसी Aadhaar Seva Kendra में ही जाना पड़ता है। सो फ्रेंड, आप ऐसे ही किसी Aadhaar Seva Kendra में जाके अगर आप एजेंट के द्वारा अपना आधार कार्ड बनवाओगे तो आपसे हो सकता है यहाँ पर बहुत ज़्यादा चार्ज ले लिया जाए। सो फ्रेंड, आप सिंपली यूडीआई के पोर्टल से अपना slot booking करके अगर आप किसी बैंक पे जाके अपना आधार कार्ड बनवाते हो तो आपका यहाँ पर पचास रुपये में ही सारा काम हो जाएगा। सो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में जानेंगे किस तरीके से आप ऑनलाइन के माध्यम से कंफर्म अपने लिए slot booking कर सकते हो और उसी डेट और उसी टाइम पे जाके आप आसानी से अपना सक्सेसफुली आधार कार्ड बनवा सकते हो। सो फ्रेंड, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होगा, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही में जो घंटी वाला आइकन बना हुआ है उसे प्रेस करके ऑन कर दीजिए, जिससे कि मेरे चैनल पे आगे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। आधार कार्ड में करेक्शन, अपडेट और न्यू इनरोलमेंट के लिए confirm slot booking करने के लिए फर्स्ट आपको आपके मोबाइल या कंप्यूटर में से कोई भी एक वेब ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको लिख देना है A S K dot U I D A I dot G O V dot in लिखकर आपको एंटर कर देना है। तब आपके सामने ये वाला पोर्टल ओपन हो जाएगा। यहाँ पर फर्स्ट आपको अपना मोबाइल नंबर फिल कर देना है एंटर your mobile number के जगह पे। उसके बाद आपको नीचे यहाँ पर जो कैप्चर देखने को मिल रहा है, इस कैप्चर को नीचे वाले बॉक्स में फिल करके आपको सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। तब आपके मोबाइल पर एक ओटीपी भेजा जाएगा जो सिक्स डिजिट का होगा। सिंपली उस ओटीपी को आपको राइट साइड में यहाँ पर जो एंटर ओटीपी वाला बॉक्स दिखाई दे रहा है, इस वाले बॉक्स पे फिल करके आपको simply submit OTP and proceed वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, एक न्यू इनरोलमेंट और एक अपडेट अदर। अगर आप नए तरीके से आधार कार्ड बनवाना चाहते हो तो इसके लिए आपको न्यू इनरोलमेंट वाला ऑप्शन को सिलेक्ट करना है, या फिर आप अपने आधार कार्ड में किसी तरह का करेक्शन, अपडेट या डेमोग्राफी या बायोमेट्रिक अपडेट करेक्शन करना चाहते हो तो इसके लिए आपको अपडेट आधार वाला ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। जैसे कि मैं अपने आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक करूंगा इसलिए मैं यहाँ पर अपडेट वाला ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेता हूँ। सो उसके बाद आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर फर्स्ट आपको वेरिफिकेशन टाइप के जगह पे यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट बेस्ड अपडेट वाला ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद नेम वाले बॉक्स के जगह पे आपको आपका नाम यानी आप जिसका एप्लीकेशन करने जा रहे हो उसका नाम आपको फिल कर देना है। और दूसरे वाले बॉक्स पे जहाँ पर आधार नंबर लिखा हुआ है वहाँ पर आपको आधार नंबर को लिख देना है। उसके बाद नीचे रेसिडेंट टाइप के जगह पे आपको इंडियन रेसिडेंट सिलेक्ट कर लेना है अगर आप इंडियन हो, या फिर आप out of state sorry India से बाहर से हो तो आप यहाँ को यहाँ पर नॉन रेसिडेंट इंडिया वाला ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। उसके बाद नीचे what do you want to be update यानी आप अपने आधार कार्ड में क्या करेक्शन या अपडेट करना चाहते हो, यहाँ से आपको उस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि यहाँ पर आपको आपका नाम, एड्रेस, डेट ऑफ बर्थ ये सभी डिटेल्स मिल जाएगा। आप जैसे कि जिसे करेक्शन करना चाहते हो सिंपली उसे स्टिक कर दीजिएगा। यहाँ पर जैसे कि मैं अपना मोबाइल नंबर को करेक्शन करूँगा, इसलिए मैं यहाँ पर मोबाइल नंबर को सिलेक्ट करके नीचे प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक कर देता हूँ। सेव एंड प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक कर देने के बाद आपके सामने नेक्स्ट पेज इस तरीके का एक ओपन हो जाता है। यहाँ पर जैसे कि मैंने अपना मोबाइल नंबर चेंज करने के लिए उस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट किया था, इसलिए यहाँ पर मैंने लॉगिन के टाइम पे जो मोबाइल नंबर दिया था वही नंबर यहाँ पर शो हो रहा है। अगर आप इसी नंबर के साथ आगे प्रोसीड नहीं करना चाहते हो तो आपको नीचे एडिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आपको नंबर को चेंज कर लेना है। अगर आप नंबर चेंज नहीं करना चाहते हो तो सिंपली आपको नीचे ब्लू कलर में जो बॉक्स दिखाई दे रहा है, बटन दिखाई दे रहा है, यहाँ पर सेव एंड प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको डिस्क्लोजर अंडर सेक्शन वाले जगह पे एक छोटा सा टिक बॉक्स दिखाई देगा, आपको यहाँ पर टिक लगाकर नीचे सबमिट कर देना है। सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद यहाँ पर आपका अपॉइंटमेंट नंबर शो हो जाता है, आपको ये नंबर को नोट कर कर लिख देना है। सो फ्रेंड, यहाँ से आपका प्रोसेस कंप्लीट नहीं होता है। उसके बाद आपको नीचे जो ब्लू कलर में बुक अपॉइंटमेंट वाला ऑप्शन देखने को मिल रहा है, आपको सिंपली बुक अपॉइंटमेंट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर सिंपली बुक एंड अपॉइंटमेंट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देने के बाद आपके सामने न्यू इंटरफेस चला आता है। यहाँ पर आपको सर्च इनरोलमेंट सेंटर के नीचे तीन तरीके से आप अपना Aadhaar Seva Kendra को सर्च कर सकते हो या ढूंढ सकते हो। जैसे कि Aadhaar Seva Kendra का नाम अगर आप जानते हो तो सिंपली Aadhaar Seva Kendra का नाम लिखकर भी आप गेट डिटेल्स वाले ऑप्शन पर सिलेक्ट कर सकते हो, या फिर आप अपने एरिया का जो पिन कोड है पिन कोड के थ्रू भी आप अपना Aadhaar Seva Kendra फाइंड कर सकते हो, या फिर आपका एरिया का नाम फिल करके भी आपके एरिया में जितने भी Aadhaar Seva Kendra होगा यहाँ पर गेट डिटेल्स पर क्लिक करने पर शो हो जाएगा। सो फ्रेंड, मैं यहाँ पर अपने एरिया का पिन कोड के जरिए यहाँ पर कितने भी Aadhaar Seva Kendra आएगा यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। सो मैं फर्स्ट यहाँ पर अपने एरिया का पिन कोड लिख देता हूँ, उसके बाद सिंपली गेट डिटेल्स वाले ऑप्शन पे सिलेक्ट कर देता हूँ। सो फ्रेंड, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो मेरे यहाँ पर सिर्फ दो ही Aadhaar Seva Kendra शो हो रहा है।
जैसे कि एक में आपको 106 स्लॉट अवेलेबल देखने को मिलता है और दूसरे में आपको सिर्फ चौहत्तर ही स्लॉट अवेलेबल देखने को मिलता है। आप जिस भले बैंक पे यानी ऑफिस पे आप अपना आधार कार्ड बनवाने जाओगे, सिंपली यहाँ पर आपको बुक अपॉइंटमेंट वाला ऑप्शन के ऊपर सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपके सामने रिसेंट टाइम का कैलेंडर यहाँ पर शो हो जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हो स्लॉट अवेलेबल के जगह पे ग्रीन लाइट दिया हुआ है और जहाँ पर स्लॉट नॉट अवेलेबल लिखा हुआ है उस डेट के जगह पे आपको रेड लाइट देखने को मिल रहा है। सो फ्रेंड, जहाँ पर रेड दिया हुआ है, हो सकता है उस दिन आपका जिस भी Aadhaar Seva Kendra जाके आधार बनवाना चाहते हो वो आपका बंद है या फिर उस दिन का बुकिंग कंप्लीट हो गया है। तो सिंपली यहाँ पर आपको जहाँ पर भी जिस जिस डेट पर भी ग्रीन सिग्नल देखने को मिल रहा है, सिंपली उस डेट को आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर किस टाइम पे आप Aadhaar Seva Kendra जाना चाहते हो, सिंपली उस टाइम को सिलेक्ट करके नीचे यहाँ पर आपको सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। सबमिट करने के बाद आपके सामने यहाँ पर एक कंफर्मेशन वाला पेज चला आता है। आपको पचास रुपये यहाँ पर पेमेंट करना होता है, बट ये पेमेंट आपको अभी नहीं करना है, आप जब बैंक जाओगे तब जाके ही इसे आपको पेमेंट करना होता है। यहाँ पर आपको नीचे ब्लू बटन में कंफर्म लिखा हुआ देखने को मिल जाएगा। आपको यहाँ पर सिंपली कंफर्म वाले बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। इस वाले बटन के ऊपर क्लिक कर देने के बाद आपका स्लॉट कंफर्म यानी बुकिंग हो जाता है Aadhaar Seva Kendra में जाने के लिए। सो फ्रेंड, आप जिस डेट को सिलेक्ट किया है उस डेट में आप जब अपना आधार कार्ड बनवाने जाओगे Aadhaar Seva Kendra में, तब आपको ये जो पीडीएफ फॉर्मेट का रिसिप्ट कॉपी आपको मिला है इसका एक प्रिंट आउट ले लेना है और साथ में आपको इस प्रिंट आउट रिसिप्ट कॉपी को ले जाना होता है। सो फ्रेंड, अब जान लेते हैं किस तरीके से आप कंफर्म स्लॉट को बुकिंग कर सकते हो। सो फ्रेंड, जैसे कि यहाँ पर बुकिंग के टाइम के जगह पे यहाँ पर देख सकते हो मैंने आठ बज के सत्रह मिनट पे ये वाला slot book किया था। ऐसे ही आपको आप जब अपना slot booking करने जाओगे अपॉइंटमेंट लेने के लिए, तो फ्रेंड तब आपको आपका टाइम फिक्स रखना है कि आप जब बुकिंग करोगे तब आपका टाइम आठ से लेकर साढ़े आठ के बीच में होना ज़रूरी है, तभी आपका confirm slot booking हो सकता है या मिल सकता है। सो फ्रेंड, ये वीडियो यहीं तक की थी। वीडियो से रिलेटेड और कोई जानकारी आपको चाहिए तो कमेंट में पूछ सकते हो। आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।